प्रोस्त अगर आप भी सिराज को बहतरिन गेंद बाज मानती हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा दोस्त तीसरे दिन के खेल में अपने एक ही ओवर में मौहमज सिराज ने पूरे चार बार डियरस लेने की अपील करी ये नाखिर में हार कर विराट कोली ने कुछ ऐसा कर दिया फिर के सब पेट पकड़कर हसने लगे तो पूरा वाक्य तो आपको बताएंगे ही लेकिन उससे पहले आप सबी को क्या लगता है पहले दो दिनों का खेल भारती टीम के नाम रहा जहाँ अपनी बल्लेबादी से भारती खिलाडियों ने इंगलेंड की टीम को पूरी तरीके से डॉमिनेट किया था शिर्वात रही थी रोहित और केल राहूल के नाम जिनकी धाकड पार्टरशिप के चलते भारती एक रिकेटीम को एक पहतरीन शिर्वात मिली लॉट्स के मैदान पर हमने 365 का स्कोर खड़ा कर दिया और इसके जवाब में इंगलेंड की टीम की जब बले बासी आई तो उनकी शिरुवात भले ही अच्छी ना रही हो लेकिन तीसरे दिन के खेल में कप्तान जोर उटने शतकी अपारी तो खेली ही साथ ही 180 रन तक लगा गई इसी भी जॉनी बैसो ने भी अच्छी बैटिंग करी उनके सकतावण रनों ने टीम को एक अलगी मजबूती दी जिसके बाद इंगलेंड की टीम पूरे 391 रनों पर ओल आउट हो गई और वो 27 रनों की पल्ट से आगे है लेकिन दोस्तों जब भारती टीम की गेंदबासी चल रही थी तो भारती टीम की तरफ से सबसे ज़ादा विकेट लेने वाली खिलाडी सिराज ने इस इनिंग में कुछ ऐसा कर दिया अपने ओवर के दोरान के भारती टीम के सबी खिलाडी अपना पेट पकड़कर हासने पर मजबूर हो चुके थे तरफसल दोस्तों सिराज मैदान में ओवर एक्साइटिड ही नजर आती है हर बोल जो पैट पर लग जाए उसके वो रिव्यू की मांग करते हैं लेकिन तीसरे दिन के खेल में तो कुछ अज़बी हो गया अपने ओवर के दोरान उन्होंने छे में से चार गेंदों पर तो डियारेस की मांग ही कर दी तोस्तों ये पूरा वग के पारी के 115 ओवर का है आपको बता दे के सिराज गेंद बासी कर रहे थे और उनके चार विकेट भी पूरे हो गए थे बात आ चुकी थी उनके पांच विकेट के हॉल के कम्प्लीट होने की जिसके बाद तो सिराज ज़रूत से ज़ादा ही एकसाइटेड होते नजर आए वो भी हर बोल पर 115 ओवर की पहली गेंद पर तो कोई रन नहीं आया लेकिन दूसरी गेंद रोबिंसन के पैड पर जाकर लगी और सिराज तो इस बात की भी तेस तर्रार अपील करने लगे जबकि गेंद पूरी तरीके से बाहर की तरफ जा रही थी खेर यह तो केवल पहला ही वाक्य था सिराज ने अगली गेंद को एक बाउंसर में तब्दील कर दिया और रोबिंसन चाहकर भी गेंद को नहीं खेल पाए लेकिन सिराज तो इस बात पर भी अपील करना चाही रही थे कि वो रुक गई अगली गेंद पर सिराज को चौका लग चुका था जिसके बाद गुस्से में सिराज ने दोस्तो इस ओवर की पांचवी गेंद को अंदर की तरफ एंगल खुमाते हुए सीधा पैड पर देमारा अब इस बार तो अपील करने के लिए सिराज ने पूरी जी जान एक कर दी लेकिन अंपायर टेस्स से मसना हुए और रिव्यू मांगने की उनकी हिम्मत नहीं थी लेकिन अगली गेंद पर जो हुआ उसे देख कर तो शायद आप भी हसने लगेंगे दोस्तो इस ओवर की छटी गेंद फिर से जाकर लगी सीधर रॉबिंसन के पैड पर और इस बार तो सिराज ने कोली के पास जाकर बच्चों की तरह उनसे डिमांड करी के अवील की जाए डियरस रिवू का इस्तमाल किया जा और अंपायर को चैलेंज किया जाए लेकिन कोली ने साफ हस्ते हस्ते इंकार कर दिया जब बड़ी स्क्रीन पर देखा गया कि वागई में कोली ही सही थे तो सिराज के उपर सब हस्ते लगे तोकि दोस्तो सिराज को तो अपना पांचवा विगेट दिख रहा था अब ऐसा ही कुछ हुआ पारी के 121 वे ओवर में रोस दोरान गेदबासी पर जब सिराज आए तो बल्ले बासी कर रहे थे जोरूट और इस ओवर की दूसरी गेंद फिर से जाकर लगी जोरूट के पैड़ पर यावर भारती टीम के खिलाफ अमपायर स्कॉल का शार जच के 5 विगेट भी रह गए और नहीं भारती टीम के जोरूट का विगेट मिल सेका ऐसी सभी तासा खबरों के लिए भी सबस्क्राइब कीजिए हमारे चैनल को तनेवाद